राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। मान्यता है कि धनतेरस के दिन ही समुद्र मंथन के दौरान भगवान धन्वंतरी समुद्र से अवतरित हुए थे। धनतेरस के दिन भगवान श्री गणेश, धन की देवी माँ लक्ष्मी, धन के देव कुबेर देव और भगवान धन्वंतरी का पूजन विशेष रूप से किया जाता है। धनतेरस का दिन धन से संबंधित सभी समस्याओं को दूर करने का खास दिन होता है। जो भी व्यक्ति अपने जीवन की धन से संबंधित सभी समस्याओं को दूर करना चाहते हैं, धन की देवी माँ लक्ष्मी और धन के देव कुबेर देव को प्रसन्न करना चाहते हैं, उन्हें धनतेरस पर माँ लक्ष्मी और कुबेर देव का विशेष रूप से पूजन करना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम आपको धनतेरस के दिन करने वाला एक बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से आपका भाग्य चमकने लगेगा, आपका भाग्य प्रबल होगा, कार्यों में श्रेष्ठ सफलता मिलेगी। इस उपाय को करने से धन की देवी माँ लक्ष्मी और कुबेर देव प्रसन्न होते हैं और धन की वर्षा करते हैं। यह उपाय आपको थोड़े से अक्षत यानी कि साबुत चावल से करना है। हिंदू धर्म में कोई भी पूजा अक्षत के बिना पूरी नहीं होती। अक्षत को हिंदू धर्म में बहुत प्रिय माना जाता है और अक्षत माँ लक्ष्मी को बहुत प्रिय होते हैं। उपाय करने के लिए धनतेरस की रात को आप स्वच्छ लाल या पीले रंग के वस्त्र धारण करके अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। लाल रंग माता लक्ष्मी और कुबेर देव का प्रिय रंग होता है और पीला रंग भगवान धन्वंतरी को विशेष रूप से पसंद है। अब आप अपने मंदिर में एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। इसके बाद आप गिनकर चावल के 21 दाने लें। ध्यान रखें, आपको साबुत चावल के 21 दाने लेने हैं, यानी कि 21 अक्षत लेने हैं। अब सभी दानों को हाथ में लें और भगवान श्री गणेश का स्मरण करें। भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें और इन सारे दानों को आप एक पात्र में रख दें। अब एक लाल रंग का साफ नया कपड़ा लें। इस कपड़े को आप मंदिर में बिछा लें। अब आप चावल का एक दाना अपने हाथ में लें और माता लक्ष्मी जी के इस बीज मंत्र का एक बार जाप करें। मंत्र है ओम श्री श्रीये नमः। अब इस चावल को आप लाल रंग के कपड़े पर रख दें।
इसी तरह से अब आप चावल का दूसरा दाना लें, उस पर भी इसी मंत्र का जाप करें और फिर इस चावल के दाने को भी आप लाल रंग के कपड़े पर रख दें। इसी तरह से आप हर चावल के दाने को हाथ में लेकर माता लक्ष्मी के इस बीज मंत्र का जाप करें और सभी चावलों को अभिमंत्रित कर लें। इसके बाद चावलों को आप लाल कपड़े में बांध दें और एक पोटली तैयार कर लें। अब इस पोटली को आप माता लक्ष्मी जी के चरणों में रखें। इसके बाद भगवान श्री गणेश, माता लक्ष्मी और कुबेर देव का पूजन करें। अब इस पोटली को आप मंदिर में ऐसे ही रखा रहने दें और दीपावली पर लक्ष्मी पूजन के बाद आप इस पोटली को उठाएं और इसे अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। इससे धन संबंधी सभी परेशानियां दूर होंगी। आपका भाग्य चमकने लगेगा, आपका भाग्य प्रबल होगा और धन की देवी माँ लक्ष्मी और कुबेर देव की कृपा प्राप्त होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.